हम 7th class का फर्स्ट लेसन हम पंछी उन्मुक्त गगन के, इस लेसन के suno-bolo, पढ़ो, likho, सृजनात्मकता सारे question answers को अब हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम suno-bolo से शुरू करेंगे। suniye -boliye का फर्स्ट क्वेश्चन है, पंछी पिंजरे में बंद क्यों नहीं रहना चाहते? आजाद पक्षी है, आकाश में खुले अंबर में घूमने वाले पक्षी क्यों पिंजरे में बंद होना नहीं चाहते? तो इसका आंसर लिखेंगे, वे डरते हैं कि कहीं उनके पंख पिंजरे की तीलियों से टकराकर टूट ना जाए। पिंजरे में बंद होने से वे खुले आसमान में नहीं उड़ सकेंगे, स्वच्छ बहता जल नहीं पी सकेंगे, दूर क्षितिज तक उड़ ना सकेंगे इत्यादि कई बातें जो उन्हें उन्मुक्त गगन में उड़ने से ही प्राप्त हो सकेगी। अतः वे पिंजरे में बंद रहना नहीं चाहते। क्यों नहीं चाहते? क्योंकि उन्हें डर लगता है कि इतना छोटा पिंजरा में अगर वे रहेंगे तो उससे टकराकर उनके पंख टूट जाएंगे। वे खुले आसमान में उड़ नहीं सकेंगे, स्वच्छ बहता पानी पी नहीं पाएंगे। ये ऐसे बहुत से कारणों से वे पिंजरे में बंद नहीं होना चाहते। दूसरा क्वेश्चन है, पक्षियों को पालना उचित है या नहीं? अपने विचार बताइए। हमारे घर में ऐसे बहुत सारे पालतू जानवर होते हैं, जैसे कि कुत्ता, बिल्ली, ऐसे बहुत लोग पालते हैं। तो वैसे ही हम पक्षियों को घर में रखकर पालना क्या सही है? है तो अपने विचार बताइए, अगर नहीं तो भी बताइए। चलो फिर आंसर देखते हैं। पक्षियों को पालना कदापि उचित नहीं है। उनका सहज स्वभाव खुले आकाश में उड़ना होता है, जिसे कैद करना बेहद गलत होगा। उनका शरीर इतना नाजुक होता है कि पिंजरे से टकराकर कभी-कभी उनकी जान तक चली जाती है। हम जब एक कमरे में बंद रहकर ऊब जाते हैं तो जरा सोचिए कि इतने खुले वातावरण में उड़ने वाले पंछी को पिंजरे में बंद करके रखते हैं तो उन पर क्या बीतती होगी। हाँ, अगर उन्हें कैद किए बिना खुले स्वच्छंद वातावरण में पाले तो कोई हानि नहीं होगी। जैसे हम अपने घरों में देखिए कहीं-कहीं कबूतरों को पाला जाता है, लेकिन कबूतरों को क्या पिंजरे में नहीं रखते, खुला छोड़ देते हैं। अगर वैसा पाले तो सही है, लेकिन पिंजरे में रख के पाले तो वो एकदम गलत है। पक्षियों के संरक्षण के लिए हमें क्या करना चाहिए? मतलब पक्षियों की रक्षा करने के लिए हमें क्या-क्या कदम उठाना चाहिए, आंसर लिखेंगे। पक्षियों के संरक्षण हेतु हमें पेड़ पौधे लगाने चाहिए, क्योंकि पक्षियां पेड़ पौधों पर ही होती हैं। उनकी कटाई रोकनी चाहिए। पक्षियों के शिकार को वर्जित करना चाहिए।
घर के खुले प्रांगण में जल की व्यवस्था रखें। साथ ही सरकार पक्षियों को पकड़ने पर निषेध कानून लागू करे तो बेहतर होगा। इस प्रकार मानव को पक्षियों के संरक्षण हेतु हर संभव मानव प्रयास करना चाहिए। देखिए, गर्मी में पानी के बिना कितने सारे पक्षियाँ मर जाती है। तो हमें हमारे घर के सामने एक कटोरी में या थोड़ा बड़े बर्तन में पानी को रखना चाहिए ताकि ऐसे प्यासे पक्षियों की प्यास बुझ सके। अभी हमने suniye -boliye के फर्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन और थर्ड क्वेश्चन, इन तीनों क्वेश्चन के आंसर्स को देख चुके हैं। तो अभी ये likhiye bit के क्वेश्चन को देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन दिया है, पक्षियों को स्वतंत्र रहना क्यों पसंद है? तो इसका आंसर देखेंगे। भगवान ने पक्षियों की संरचना ऐसे ही की है कि वे खुले वातावरण में निर्भीक उड़ते रहे। पक्षी पर्यावरण से प्राप्त सभी चीज़ों को प्राप्त करने में ही आनंद का अनुभव करते हैं। वे सभी झुंड बनाकर एक साथ घूमते विचरते रहना पसंद करते हैं। पक्षियों को पेड़ पर रहना, खुले आकाश में पंख पसार कर उड़ना, स्वच्छ पानी पीना, सूरज से आंख मिचौली खेलना, चोंच में तिनके लिए उड़ उड़ कर घोंसले का निर्माण करते हैं। अतः वे स्वतंत्र रहना ही पसंद करते हैं, क्योंकि हर किसी को अपनी आज़ादी बहुत प्यारी होती है। जैसे हम बंद कमरे में हम नहीं रह सकते, वैसे पक्षियाँ भी बंद पिंजरे में नहीं रह सकती। उन्हें भी स्वच्छ हवा और स्वच्छ पानी पीना, आकाश में उड़ना बहुत पसंद है। नेक्स्ट है, भाव स्पष्ट कीजिए। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति, उड़ान सब भूले। भावार्थ देखेंगे। पक्षी जब आकाश में उड़ते हैं तो वे सब एक समान, एक आकार बनाकर उड़ते हैं। ऐसा करते समय उस श्रृंखला का बनाए रखने हेतु वे सब अपनी सहज गति को भूलकर लयबद्ध ढंग से एक समान उड़ने के लिए जो गति और उड़ान का पालन करते हुए अनुशासन के महत्व को बताते हैं। यही इसका भावार्थ है। पक्षियों को पिंजरे में बंद करने से केवल उनकी आज़ादी का हनन ही नहीं होता, अपितु पर्यावरण भी प्रभावित होता है। अपने विचार likhiye. मतलब पक्षियों को पिंजरे में बंद करके रखने से सिर्फ उनकी आज़ादी ही हम नहीं छीनते, बल्कि इससे पर्यावरण भी बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है, वातावरण भी उस पर प्रभाव पड़ता है। तो कैसे, तो इस पर आपके विचार क्या है वो लिखना है। तो चलिए आंसर देखते हैं।
पक्षी का सहज स्वभाव होता है कि खुले आकाश में उड़ते हुए पर्यावरण से प्राप्त विभिन्न चीज़ों का आनंद और उपभोग करे। परंतु जब मानव अपने स्वार्थवश इनको कैद करता है तो प्राकृतिक विषमता पैदा होती है। जंगलों में ये पक्षी के कारण ही पेड़ों की वृद्धि होती है, जो थम जाती है, क्योंकि आधे खाए हुए बीज धरती पर गिरने से पेड़ उगते हैं। पक्षियों को प्राकृतिक विपदा का पूर्वाभास हो जाता है, जिससे होने वाली हानि हम कम कर सकते हैं। ऐसा नहीं होगा तो काफ़ी नुकसान भी हो सकता है। प्राकृतिक सौंदर्य पक्षियों की चहचहाट के बिना अधूरा लगेगा। पक्षियों को पिंजरे में बंद करने से पर्यावरण पर कैसे प्रभावित पड़ता है? पक्षियाँ आधा खाए हुए जो बीज होते हैं, जो सीड्स होते हैं, उन्हें वे उड़ते हुए उड़ते हुए, खाते खाते उड़ते हुए कहीं ना कहीं गिरा देती है। उस पर धूल मिट्टी चढ़ जाता है। जब बारिश की पहली बूंद उन बीजों पर गिरती है तो अंकुर निकल आते हैं। अंकुर निकला तो वहीं करें धीरे धीरे छोटा से पौधा पौधे से बड़ा पेड़ बन जाता है। तभी तो हमारे पास इतने बड़े बड़े जंगल है। नहीं तो क्या जंगलों का निर्माण आप या हम किए क्या? नहीं, ये सब पक्षियों की देन है। प्रकृति की सुंदरता का कारण भी पक्षियां ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आपके घर के किसी स्थान पर किसी पक्षी ने अपना आवास बनाया है, आवास मतलब घर, वही जो घोंसला होता है उसे कहते हैं, और किसी कारणवश आपको अपना घर बदलना पड़ रहा है, तो आप उस पक्षी के लिए किस तरह के प्रबंध करना आवश्यक समझेंगे, likhiye. मान लीजिए कि आपके घर के पास पक्षी अपना घोंसला बना लिया, घोंसला बना लिया और आपका उस घर से स्थानांतरण हो गया, मतलब आप उस घर को छोड़कर कहीं और जा रहे हो, तो उस पक्षी के लिए आप क्या करना चाहोगे? यदि ऐसी नौबत आई तो हम दो काम कर सकते हैं। एक, या तो उस पक्षी को उसके आवास सहित कहीं दूर जंगल या सुरक्षित स्थान पर रख आएंगे। दूसरा काम, उस घर के मालिक को इस बात से अवगत करके उस पक्षी का उचित ध्यान रखने का अनुरोध करेंगे या अपने साथ ही अपने नए आवास पर उस घोंसले को साथ ले जाएंगे। घोंसले के सहित उस पक्षी को हम कहीं जंगल में छोड़ आ जाएंगे, नहीं तो उस घर के जो मालिक है उसे ये अवगत करा देंगे, ये सूचित करा देंगे कि यहाँ पक्षी है, उसका भी थोड़ा ध्यान रखिए। नहीं तो हमें और ज़्यादा ध्यान रखना है तो उसे अपने साथ घोंसले सहित ले जाएंगे। अभी तक हमने suniye -boliye और likhiye के ये चारों क्वेश्चन के आंसर्स देख लिए हैं। अब देखते हैं सृजनात्मकता के क्वेश्चन।
सृजनात्मक अभिव्यक्ति। मित्र, अगर मैं पंछी होता, नील गगन में उड़ता, तो कविता की पंक्तियों को आगे बढ़ाते हुए एक कविता बनाना है। मित्र, अगर मैं पंछी होता, नील गगन में उड़ता, अन्य पक्षियों से होड़ लगाता, हरा के उन्हें खुश होता, सूरज की किरणों से टकराता, हिम पर्वत पर चढ़ता, पृथ्वी पर जब झगड़ा होता, पंख पसार उड़ जाता, शांति प्रेम का संदेश देता, एकता को बढ़ाता, अनुशासन का महत्व जो होता, सब जन को दिखलाता। मित्र, अगर मैं पंछी होता, पंख पसार उड़ जाता। ये प्रशंसा का क्वेश्चन है। पक्षियों के जीवन से हमें क्या सीख मिलती है? अपने विचार likho. तो इसका आंसर देखते हैं। पक्षियों के जीवन से हमें मुख्य रूप से यह सीख मिलती है कि अपने उद्देश्य को हासिल करने हेतु लगातार प्रयत्न करते रहना चाहिए। पक्षी आपस में एकता बनाए रखते हैं, उनसे हमें एकता का पाठ भी सीखना चाहिए। पक्षियों से हमें प्रातःकाल शीघ्र उठने की आदत भी सीखनी चाहिए। जीवन में आने वाले सभी संघर्ष का सामना करने का हौसला उनसे लेना चाहिए। पक्षियों के समान हमें भी पेड़ों की अभिवृद्धि करनी चाहिए। उनसे हम संयम का गुण भी सीख सकते हैं। पक्षियों से हम क्या सीखना है कि उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए निरंतर बिना रुके हमें प्रयास करते रहना चाहिए, हमेशा एकता बनाए रखना चाहिए और प्रातःकाल जल्दी उठने की आदत भी हमें पक्षियों से सीखना चाहिए। जीवन में आने वाले सभी संघर्ष का सामना हमें धैर्य के साथ करना चाहिए और पक्षियों के जैसे ही हमें भी पर्यावरण को बचाने के लिए, अभिवृद्धि करने के लिए सहयोग देना चाहिए। यहाँ से हमारा 7th class के फर्स्ट लेसन का notes कंप्लीट होता है। आशा करते हैं आप लोगों को पसंद आया होगा।